निर्भया के गुनहगारों को फांसी पर चढ़ाने के लिए यूपी के मेरठ से जल्लाद लाए जाएँगे। तिहाड़ जेल प्रशासन ने यूपी जेल के डीजी को पत्र लिखकर जल्लाद उपलब्ध कराए जाने की गुजारिश की थी, जिस पर जेल मुख्यालय ने मेरठ के जल्लाद को भेजने की मंजूरी भी दे दी और इस संबंध में बुधवार को ही तिहाड़ जेल प्रशासन को जवाब भेज दिया गया है।
जेल से यूपी कारागार विभाग को एक पत्र भेजा गया है। आखिर उस पत्र में क्या कुछ लिखा गया है, किस तरह की मांग की गई है, इसी सब विषय को लेकर हमारे साथ बातचीत करने के लिए डीजी जेल आनंद कुमार जी हैं, जिसे जानते हैं। सर, तिहाड़ जेल से पत्र मिला है, क्या कुछ मांग की गई है, किस तरह की?
देखिए, तिहाड़ जेल के सुपरिटेंडेंट साहब का एक पत्र हमें मिला है फैक्स के माध्यम से 9 दिसंबर को। उसमें यह कहा गया है कि उनके यहाँ कुछ ऐसे बंदी हैं जिनको जिनको कैपिटल पनिशमेंट अवार्ड किया गया है और उनकी सारी लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ जो अवेलेबल हैं वो समाप्त हो गई हैं, लिहाजा उनको एग्जीक्यूट करने की आवश्यकता है फांसी की सज़ा से। चूँकि तिहाड़ जेल में हैंगमैन उपलब्ध नहीं है, इसलिए यूपी में जो हमारे दो हैंगमैन हैं जो इस बात के लिए अधिकृत हैं, उनकी सेवाओं को उन्होंने हमें देने के लिए कहा है। इसका हम लोगों ने उनको जवाब दे दिया है कि जब भी आप कहेंगे शॉर्ट नोटिस पे एज एंड when required हम उनकी सेवाएं आपको दे देंगे। तो यही केवल ये कहा गया है। कौन से बंदी हैं, कौन सी तिथि है, ये अभी स्पष्ट नहीं है, इसका उल्लेख वो बाद में करेंगे।
सर, कितने लोगों की मांग की गई है और कितने लोग को आप मुहैया कराएँगे और क्या कुछ व्यवस्था का और कुछ जिक्र किया गया है जो यूपी कारागार मुख्यालय से उन्हें चाहिए?
देखिए, उन्होंने दो लोगों का की सेवा का की बात कही है, क्योंकि दो लोग ही हैं हमारे यहाँ हैंगमैन जो इस समय हमारे रोल्स पे हैं और जिनको हम रिटेन करते हैं एक रिटेनरशिप ऑनोरेरियम के माध्यम से। तो उनमें से जो भी उपलब्ध होगा हम उनको ज़रूर उपलब्ध कराएँगे, कम से कम एक तो कराएँगे ही कराएँगे, और उसके लिए हम लोगों ने उनको सहमति भी दे दी है। और जो विधिवत प्रक्रिया है, क्योंकि जो भी लीगल फॉर्मेलिटीज़ होनी है वो तिहाड़ जेल के एंड पे होनी है। हमारे यहाँ से केवल ये व्यक्ति को हम भेजेंगे जो अधिकृत है इस काम के लिए।
तो ये थे हमारे साथ बातचीत करने के लिए डीजी जेल आनंद कुमार, जिनका साफ तौर पे कहना है कि हमें पत्र मिला है और पत्र के माध्यम से हम जो भी व्यवस्था है उसको उपलब्ध कराएँगे।